कि चुनावी 27, 5 राजियों में 20 चुकी है लेकिन उत्रा खंड में जितनी राजनितिक उतल पुतल देखने को मिला उत्ना शायद ही किसी इस्टेट में देखने को मिला हो और इसी राजनितिक उतल पुतल पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मुखे मंत्री हरीश रावत जी हैं उनसे तमाम विशेयों पर बातचीत करेंगे सर इटीवी उतर परदेश उतराखंड में आपका बहुत स्वागत है और आपने चुनाओ अभियान में के बीच हमें समय दिया इसके लिए आपको बहुत धन्यवाद भी सर एक मैंने यही सोचा था कि आप से पूछूंगा पहला सवाल कि सर कॉंग्रेस में तो एक-एक सीट क बलकि मैंने जो चीट सांटी थी वो बड़ी कचिन सीट थी बड़ी दूर दराज की चीट थी लेकिन अनंतों गत्वा मुझे लगा कि जो राजनितिक स्थितियां हैं उसमें मैं उधम सिंग लगा रहा है और हरदवार दोनु जो हो पार्टी के सामने खड़ी चुनोती का नेतित तो करूँ आगे से नेतित तो करता हूँ दिखाए दो और ये काम चुनाओ वहां से लड़कर की संभव था इसलिए मैंने पार्टी नेतित उसे आगरो किया कि मुझे किच्छा और हरदवार ग्रामीन इसे लड़ने दिया जाए हरदवार ग्रामीन सीट कभी भी कॉ नौती पूंड ही थी तो इस समय मेरे लिए बहुत आफशक था कि पार्टी को बहुमत मलाने के लिए हम उधम सिंग नगर और हर्दवार से ज्यादा सीते लाएं हमको पहले बहुत कम सीते मलकि उधम सिंग नगर से तो इस समय हमारे पर कोई ML है यह नहीं गेशन को लेकर किया स्थाइ राजधानी उसकी किसमत में लिखा है की नहीं गेशन की किसमत में लिखा है और जब एक बार वहां धांचा सब तयार हो जाएगा तो राजी के लोगों से पूछेंगे कि अब बताईए क्या करना है क्योंकि हम जब राधानी के हमे स्थाप से उस त्यार कर रहे हैं तो उई सिर्फ वो स्वाल इतना ही तो है कि कहीं गरीश पकाल में बेचेंगे यह ना, जड़ा से जणाधा जड़ा से जधाधा हो सकता राजी के लोग यह मुनासिब समझें कि नहीं अब सड़कें ठीक हो गी हैं, सब चीजें ठीक हो गी हैं और बेहतर संचालन वहीं से हो सकता है, तो राजी का संचालन कहां से बेहतर हो सकता है, दिकास को लीट कहां से बेहतर तरीके से किया जा सकता है, उसके हिजाब से हम फैसला करेंगे. सर उत्राखंड एक ऐसा एस्टेट है कि जैसे प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी एक संकल्पना करते हैं कि कॉंग्रेस मुक्त भारत की संकल्पना वो करते हैं और बाकी जगों पर भी और केंदर में तो बहुत सिमट जाने के बाद आपके हाथ में एकलोते आप हैं जो कॉंग्रेस का जंडा उठाए हुए हैं और यहां सरकार चल रही है उत्राखंड का इलेक्शन आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है नेशनल लेवेल पर कॉंग्र के अस्तितों को बचाने की दिशाने पहली बात 77 में भी ऐसी शन आये थे फिर उत्राखंड के अंदर 92 में भी ऐसा शन आया था और फिर 2000 में ऐसा सन था जब हमारे साथ कोई नहीं थे लेकिन हमने जंडा थामा लोग देरे देरे आते गए कार्मा मनता गया और आज पार्ट कोंग्रेस की वापसी में बना मनोवग्यनिक कारख बना था मनोवग्यनिक प्रवाव डाला था और इसवार भी यह मनोवग्यनिक प्रवाव डालेगा, इससे कॉंग्रेस की वापसी कि दोजार उनिस में होगी, इसी लिए दिली जो भाजपा की सत्ता है, ओ मुझे चखना चूर कर देना चाहती है, हटा देना चाहती है, हर तरीके से मिटा देना चाहती है व्यक्तिक स्थर पर भी दिखाई दे रहा है आप तो पहले मैं समस्था था कैवल राजमें तिक स्थर पर है आप तो व्यक्तिक स्थर पर भी भाजपा प्रहार करती भी या बड़े नेतागन प्रहार करती है मसलल सर एक दो एक्जम्पल से दर्शकों को बताईए जो आपने व्यक्तिगत बातें कहीं प्रहार वाली सी बी आई एक ऐसे मामला पर जो कोई मामला ही नहीं है और वह आप अफराद तो तब बनेगा ना जब मैं कहूंगा आप से एक इसाब मुझे ये चाहिए आप कहेंगे कारण तो तब बनेगा ना जब आप से भावताओं करूंगा जब मैं उसमें को लेंदेन करूंगा दे रहा हूं मैं ने ले रहा हूं ने दे रहा हूं ने भावताओं कर रहा हूं ने जर्वत बता रहा हूं के अलावा कर दूसरा को एक एक ऐसी वाचीत को आधार बना करके आपने स्टिंग स्टिंग करके और हलाग उल्ला मचा दिया एक तरफा और हमारे उपर सी विया की इंक्वारी जैसे जो है कोई बड़ा भारी आर्थिक अफराद देश का मैंने कर दिया हो और हकीकत यह है घर म है न लेकिन जिसके घर से गया है उसके ओपर मुकत्मा हो रहा है यह तो ऐसा यह सिद्धान्त मान लिया जाए तो कल जो है जिसके घर में ढकैती पड़ेगी इस घर में चोरी पड़ेगी थानेदार उसी के ओपर मुकत्मा दर्ज़ करेगा तेरे गर में क्यों पड़ी तो म हमसे promise किया गया धन है, वो हम को नहीं दिया जा रहा है, तो बहुत सारे ऐसे मुदे हैं अब ये मिठी तेल क्यों बंद कर दिया भाया आप ने? आपने गिहों क्यों बंद कर दिया? परवति राजी है, गिहों इतर लोग हैं, लेकिन आपने गए हूं भी बंद कर दिया थोड़ा सा कॉंग्रेस के स्टेट में आते हैं सर और उसकी बात करते हैं आपने कहा कि जो best man होते हैं उन्हीं को ticket मिलता है यही परंपरा रहे कि जो best man होते हैं उन्हीं को cabinet में भी मुखमंत्री अपने साथ रखते हैं लेकिन आपके तो सारे best man आपके लिए एक तरीके से अजीब साबित हुए और आपको छोड़ के चले गए एक एक करके नौ दस लोग गए इसको आप कैसे देखते हैं सर देखें इसके पीछे की मानसिक्ता पर बात करना चाहते हैं कुछ तो मजबूरियां कुछ तो प्रोवन नहीं होंगे जो गए हैं उन मैंसे एक व्यक्ति ऐसे थे जिनको ढ़ाई साल के विधाई अनौवव के आधार पर मेरे बीच साल के अनौवव को पीछे रख करके उनको मुख्यमति का बद दिया गया था मुझे दो हजार दो में नहीं दिया गया दो हजार बार में नहीं दिया गया हम पार्टी में बने रहे और उनने पार्टी छोड़ना मुनासिब रखा अब ऐसे लोग को क्या जवाब दे सकते एक व्य गहंटे पहले तक मेरी तारीफों के पुल बांद रहे थे, एक गहंटे के बाद मैं खलनायक हो गया, तो ऐसी मानशिक्ता के लोगों से क्या आप कर सकते, कुछ लोग ऐसे हैं जिनको क्या पद नहीं दिया, जिला यूर्क कॉंग्रेस, जिला कॉंग्रेस कमेटी, प्रदेश क कॉंग्रेस कमेटी, बिधान सवाध हैक्ष, और मंत्री, एक ही पत रह गया था मुक्रिम मंत्री का, लेकिन वो भी चले गए, तो ऐसे जो दल बदल हैं, उनके अलग अलग कारण हैं, क्योंकि उस में उस में नहीं जाता, यह लोग नीजी स्वारतों के कारण के हैं, के अандर अलग अलग धृव होते हैं ना, पक्स भी पक्स होता है ना पार्टी के अंदर भी, कुछ सांत होते हैं, कुछ लोग प्रशीद्वन्दितायं होती हैं, लेकिन पाटियां ऐसी चलती है, लोगतां कि पार्टी उमा यही होता है, यदि हिलेरी क्लिंटन और सेंड़र के बीच मों नहीं हुआ, अमेरिका के अंदर, हमारे देश के अंदर भी होता है, हर प्रांट के अंदर होता है, लेकिन हर कोई यदि दल वदलने लग जाए, तो फिर के अफरादी हैं ये लोग लोगतंत की पर्मपराओं को तोड़ने के अफरादी हैं के सेडूल के अफरादी है सर ये अपने घरों में भी कहा जाता है अपने समाज में भी कहा जाता है कि एक व्यक्ति गलत हो सकता है दो भी हो सकता है चार भी हो सकते हैं लेकिन दस दस गलत हो जाएंगे क्या ये माना जाए कि हरी शरावत में कहीं कुछ तो ऐसा नहीं रहा जिसकी वज़े से उन से लोग अलग हुए एक बाद मिंसे बताईए यदि दस भी थे मैं कही रहा हूं बीस भी ऐसा सोचते थे तो पार्टी के अंदर समाधान ने काले ने पार्टी में फोरम है आपके पास प्रदेश है आपके पास औल इंडिया कमिटी है आपके पार्टी अध्यक्ष ने है पार्टी उपाध्यक्ष ने है वहां समाधान डूड़िए समाधान दल बदल नहीं है ना दल बदल नहीं है हरी शौगत में खोट है हरी शौगत को बदला जा सकता है लेकिन डल नहीं बदला जाना चाहिए अपalion तो दल बदल करना है और आपने दल बदल करके जो राजन्य थी कह अस्रिटा तुपी राजी के ओपर उसका बहर पाई कौन करेगा जो आपने एक परंपरा आज यदे ये दलवदलू जीतते हैं तो इससे आगे दलवदल की एक परंपरा शुरू हो जाएगी ये राजी जो है जैसा पहले गोवा था जारकंड था नौर्थीस के राजी थे उस तरीकी की राजनीतिक अस्तिरता में चले जाएगा और आजी तो बड़ी मुश्किल से राजनीतिक सिर्ता माए और ये उत्राखन को राजनीतिक सिर्ता में धकेलने का काम होगा तो आप हरी श्रावज जैसे बुरे आदमी को ही सही उसको सीन से हटाने के लिए खुद सीन से हट जाएंगे मुर्चे से हट जाएंगे इस दुनिया कायरूं की नहीं है बहादूरूं की है इनको बहादूरी के साथ इनके बाद शैधान तिकता थी इनके बाद ने तिकता थी इनकी इनका इनके सवाल सही थे तो यहीं इनको लड़ना चाहिए था ना और गलत क्या एक बात बताईए इनमें से किस के साथ क्या नियाय हुआ है मुझे बताएं यह दूसरी पार्टियों से आई हुए लोग थे एक को छोड़ करके कभी कभी सबने कहीं कहीं कॉंग्रेस से निस्ता इनकी डगमगाई है पारटी कर नहीं जूड़ा मेरी भी आकांक्षाएं का भी दवी थी लेकिन मैंने अपनी पारटी महीं तो नहाई जूड़ा नहाई मिला भी आपने कहा सर कि इनका जीतना दल बदलूओं की एक परंपरा को बहुत स्ट्रॉंग करेगा और ये राजनीद के लिए बुरा होगा इनको हराने के लिए क्या फिल्डिंग की है आपने हमें कुछ नहीं फिल्डिंग करने या हम तो सीथे उत्राखन के लोगों से कह रहे हैं आप समस्ते हैं आपके तो विचार करिए विचार करिए यह दलवदलू जीत गए तो इसके बाद हर छे मेहने में साल भर में यहां सरकारे बदलेंगी जो मुख्यमंति कोई लोगों की महत्वा कांग्शा की पूरती नहीं कर पाएगा वो सरकार गिराएंगे दूसरे को मुख्यमंति बनाएंगे वैसे ही सोलस साल में नवा मुख्यमंति इस मार्च के महने में मिल जाएगा राजी को जो है और कितने लंबी लाइन लगानी हैं कोई भाई इसलिए राजमतिक सिर्था के हक में है कि दलवदलू हारें दलवदलू जीतेंगे तो उत्राखन हारेगा और दलवदलू हारेंगे सर अपना देश और समाज बड़ा ही छमाशील होता है उंगली माल भी अपना ट्रैक बदल के और उन्होंने दूसरा रास्ता अपनाया तो उसे सहचता से स्विकार किया गया इलेक्शन के नतीजे ग्यारा मार्च को आ जाएंगे उस दिन भाजपा और कॉंग्रेस के बीच यदि टाई होने की स्थिती मान लीजे बनती है आप दो चार पांच पीछे रह जाते हैं और यदि जो आपके कैबिनेट के लोग थे और बाहर थे यदि वो अपना सब कुछ छोड़के जो उन्होंने किया वो आपके साथ आना चाहेंगे और कॉंग्रेस की सरकार बनती दि हूँ मगर यदि वो चाहते हैं एक बेस्ट जो मेरे अंदर है जो मैं कर सकता हूँ जिसकी मैंने जलक जब मैं मुक्यमंती बन करके आया था चार पांच मैंने दिखाई थी यदि वो मुक्यमंती उनको चाहिए तो मुझे नकिवर सपस्ट बहुमत दें बलकि अच्छा काने के लिए मुक्यमंती के हाथ मजबूत होना जरूरी है इस राजी में बरस्टा चार के खिलाव ही निर्णायक जंग रगनी पड़ेगी मेरे कंदे दुग गए थे कई लोग के बरस्टा चार का बोज उठाते हुए मेरा मन जानता है मैं मैं कितना रोया हूं कितने कितने साल अपने बोजुद है लेकिन राजनितिक मजबूरियों के चलते कई लोगों से मैं नहीं कह पाया कि भाई स्टॉप इट अब मैं चाहता हूं इस राजी के अंदर ऐसा मुक्यमंती होना चाहिए जो कह सके स्टॉप इट और वो तब हो सकता है जब राजनितिक अर्स्टा न रहे मुझे अच्छी तरीके से मालू है इस राजी के अंदर पीछे क्या हुआ है मैं ऐसा नहीं समझ जानता हूं कि कितने लोग है जो लोग एक एक टूटी गाड़ियां लेकर के आये थे भी नहीं थी जिनके बाद आज वो प्रॉपर्टीज के बड़े-बड़े मालिक सो सो यकड़ कीजी हमीं नहीं हैं लोगों के पास भावन हैं लोगों पास, होटल नहीं लोगों के पास, अटालिका है हैं, मैं तो आज भी उत्रा खंद के अंदर आम उचको एक जमीन का टुकड़ा दिखा दिजे, सहर में कहीं इतने साल की राजनीती की बात खरीद पाये तो इस राजी के अंदर यदि कुछ मुझसे अपेक्षा है लोगों को यदि वो उस अपेक्षा को बोड़ देना चाहते हैं तो मुझे अच्छा बहुमत है मैं नहीं चाहता कि यह खपच्चे लगें सर आपने कहा कि बहुत दिनों तक आपने अपने कंधे पर भरस्टाचारियों का बोज उठाया है मैं अभी आपके साथ कारेकरताओं को इंटरेक्ट करते हुए देख रहा था तो मैंने देखा कि आपने उनसे कहा कि धाई साल में हर श्रावत अब वो नहीं रहे जो थे तो आप में कितना ट्रांसफॉर्म आया है सर भरस्टाचारियों के आस घिरे रहने से एक मुख्यमंती के लिए अपना बहुमत बनाए रखना आउश्यक है यदि आप कुछ अच्छा भी करना चाहते हैं जब आपके पास संक्याबल नह करके रखे और बहुमत की लोग कीमत चाहते थे लोग थोपते थे गलत निड़ों को थोपते थे गलत कदम उठाते थे मैं एक सर्जन को जानता हूं जिसने ऐसी नियुक्तियां कर दी अपने विवाग के अंदर जिनमें जो है संबैधानी का आरक्षन का पालन नहीं किया ग बिल्कि दोनों नहीं था जो है भाज़पा के अंदर है ऐसा कहीं हो सकता है सार्शन के अंदर लेकिन किया लोगों ने मनमानе तौर पर जो है सारे विवागी परमपराओं को दरकिनार करके चीजां ठोपी गई लेकिन अब हमको कहीं कहीं सामचे से बिठाना पड़ता था क कहीं उनके दुराग्राव को जो है आग्राव के रूप में श्विकार करना पड़ता था मैं मैं दिल से कह रहा हूं इस बात को उत्राखने इसके लिए मुझे धंडित करना चाहे तो मुझे कबूल होगा धंड जो है लेकिन यह अकेले मुझको नहीं करना पड़ा है यह ऐसे लोग थे जिन्हों ने सतत तरीके से गलत चीजें की गलत परंपराएं डाली और उसका खामियाजा उत्राखन ने भुगता है इसलिए आज यह जिस हम जो चौती बार अपनी विधान सवाब बनाने जा रहे हैं तो उत्राखन को चाहिए कि निर्नायक बोट करे जिसके पक् बनाए रखने के लिए और तमाम जो आसमवैधानी काम हो रहे थे आपको इसका अपराद बोट है कि आपके हाथ भी उनके साथ गंदे हुए मेरे समय में नहीं हुए है असे मैधान एक कादम जो है दूसरों के समय में हुए है रोका नहीं गया उनको मैं उनकी मज़ूरियां भी जानता हूं जिन्नों नहीं नहीं रोका क्योंकि रोकते तो सरकार मेरी नहीं उनकी की भी गिर गई होती क्योंकि यह लोग जो है मनमाने का करने के आदी लोग थे वही लोग तो आपकी सरकार में भी थे सर नहीं मुझे अब क्या करते संक्या कहां थे बनाते आपने क्या समझोतर किया सर भाई सालों में हमने सर ये किया कि ऐसे लोगों को सरकार में रखा जो सरकार में एक दिन नहीं रहने चाहिए थे मैं स्विकार कर आरक्षन के नियम का पालन किया जाएगा और इस समय भी जब हम उनको contact worker का दर्जा दे रहे हैं तो हमने यह ताई किया है कि नहीं हम उतने जितने पद उस समय आरक्षित होने चाहिए ते जो पद आरक्षित नहीं हो पाए हैं वो आरक्षित पद हम नए तरीके से सेज़ित करेंगे हमने करेक्षित जफ उठाए लेकिन एक एक गलत चीज तो हुई और अंदेखी की गई और किसम हुई सब को शाफ है लोगों को मालूब है खिक कुछ लोग ऐसे थे कि हरे एक बार के कई को बहुन में गई तो राम को बनवाश हो गया उत्रा खण में तो कई बार लोग को बहुन में चले गए तो कभीन कभी तो कोई परमपरा जो है उस समय बनवाश हुआ होगा किसी परमपरा चले गए आपने कहा कि जनता उन्हें डंडित करे लेकिन उन्हीं लोगों के मुखिया के तौर पर जनता आपको माफ कर देगी इसका भरोसा है लोगों को मालू है कि हरीश रावत ने सरकार चलानी यदि मैं सरकार नहीं चलाता तो ये देवी आफदा से उत्राखन को उबारता कौन? चार धाम याता कौन प्रारम करवाता? कौन आज अर्श व्योज़ता को पट्री बिलाने का काम करता? जो मैंने उत्राखंडियत की सूचें आगे बढ़ाने का काम किया है जो सुरुवातें की हैं एक हजार से ज़्यादा उसको कौन करता? जो मैंने एक नवज़वानों के लिए एक आशा पैदा की ये साल तीस हजार पत बरे जा रहे हैं कौन इस काम को करता? तो एक तरफ मेरे सामने जो है एक बड़ा लक्ष था राजी के भलाई के लिए आम जन के भलाई के लिए और दूसी तरफ मेरे सामने इस बात का था कि मैं कुछ सनिक समझवते करके ऐसे लोगों को किसा चलूँ और ऐसे लोगों मंतिवंडल में रखूँ और मैंने जरूर जो है उनको मैंने जब दोनों में देखा तो मुझे लगा कि राजी के हित्म आवश्यक है कि यह जो मुझको आवस्तर मिला है मैं इसका भर पूर उप्योग करूँ और साथ-साथ इनको नियंतित करने की कोशिश करूँ और जब जोंजों मैं नियंतित करता गया वो लोग आसाज होते गए और जितना वासाज होते गए उसी तरीके से निकल गए एक बात बताईए जो बिक्ति हर सार्विंग जगो गोली चलाता हो इस तरीके का आच्रन करता हो जैसे डान स्टाइल में तो उसकी काम करने की प्रणाली हाथ जोड करके चलने वाले हरीश राव से मेल खा सकती है लेकिन शंक्याबल करने के लिए कुछ समय जबी दी मुझे उससे भी टॉलनेट करना पड़ा लेकिन मैंने आप देख लीजे जिस तिस दिस में मुख्यमंति बन करके आया तो मैंने उसके उस हैविट पर लगाम लगा दिया उनसे का नहीं एक MLA का सारवजने का आचलन क्या होना चाहिए किया न उसी तरीके से जो है कि मैंने अभी आपको न्यूक्तियों का परक्रण बताया कई तरीके कैसे फैसले थे जिनको मैंने रोकने का काम किया जिनको नहीं करने दिया आगे और उसका परिणाम था जैसे जमीनों की कुछ लोगों के बाद फाइल है मैंनों मैंनों रुक जाती थी मैंने मैंने फास्ट ट्रेकिंग स्रू करवा दी सिंगल विंडो सेस्टम जैसा लागू कर दिया तो लोगों को नागवार गुजरा उन्होंने का है यार यह तो मेरी मौनोपॉली थी मेरा मेरा अधिकार चेता था जितने दिन फाइल को अपने बार रोके रखता है यह रिश्रावत ने क्या कर दिया मैंने का भई यदि एक मेहने के अंदर नहीं होगी तो चीफ सेकर्टी उसका परमिशन जारी कर सकते हैं एक मेहने के एक हफ़ते के अंदर नहीं होगी जिलादिकारी जारी कर सकते हैं तो कहीं लोगों के हितों पर चोट पहुंची, तो जिनके हितों को चोट पहुंची गई, और निकलते गए. सर, एक कांग्रेस के आपस की बात करने, चुनावी मजबूरी में किसोर उपाद है, और आप दोनों लोगों के बीच मितरता को बहुत प्रदरसित किया जा रहा है, क्या वाकई में पैचा पब हो गया है, और सब सुछ सामाने है, क्या बात करो दो मैं किसोर, मेरे छोटे आई के जो है, कहीं कुछ नहीं है, बीच में थोड़ा सा, जो होना चाहिए था, वो नहीं हो पाया, कुछ कारण रहे, लेकिन तो थोड़ा तकलीफ होगी, थोड़ा आखबारों में ज्यादा आ गया, या उन्होंने ज्यादा कह दिया, जो भी रहा हो, वहराल जो है, चार ऐसे ईसूस बताईए, जो जिसे लेकर आप कैंपेंडिंग में जा रहे हैं, मुद्दे, इस एक्षन के लिए, छोटे सब जवाब से, लेकि पहला मुद्दा है, कि अहरीश शावत ने क्या उत्राखंडियत की, जो पहले थी, जिनको राज जान दोलन के लोग महसूस क करते थे होना चाहिए था, वो की हैं, यदि की हैं, तो मुझे वोड दीजे, दूसरा, क्या मैंने एक समावेशी गरीब की हितेसी, महिलाओं, दलितूं, पिछ्णों, कमजोरूं, जो दूर दराज के छेते हैं, गाउं, गार, गजिरूं, गरीब की सरकार देने की कोशिस की है, तो मुझे आप आशिरबाद दीजे, यदि क्या मैंने नाजवानों के लिए, और महिला सर्शक्ती करन के लिए एक अच्छा रोड बै बनाया है, तो मुझे बोड दीजे, यदि मैंने जो प्रारम्बिक चुनोती मेरे सामने थी, जिसको लेकर के मैं यहां भेजा गया कि आपदा से राजी को उबारना है, और अर्थव्योसा को पट्री पेलाना है, परियतन को प्रारम करना है, चार धाम यात्रा को शुनियोजित करना है, क्या हरी श्रावत ये कर पाया है, इस दिशा में हरी श्रावत की पहल को आप समझते हैं, वो सार्थक हुई है, तो काइनित छेत रहें, उनमें रोजार के अवसर पैदा करूँगा, दो हजार वीस तक हर घर के एक सदशी को, चाहे सरकारी हो, अर्दसरकारी हो, नीजी छेत में काम दूँगा, ताकि हर घर के अंदर एक कमाऊ सदशी हो, और दो हजार वाईस तक हर उस हाथ को काम दूँगा है उनके लिए मैं अफसर पैदा करने का काम करूंगा दो हजार बीस तक गरीवी की रेखा के कोई नीचे नहीं रह जाएगा मैं हर गाओं को दो हजार अठार तक ऐसी पहल परारूंग करूंगा जिससे शड़कों से जूड़ने का उनका शपना जो है शाकार होने की तरफ अग्रशर हो सके आगे की तरफ बढ़ सके मैं बिजली आदी छेत्रों के अंदर जो आधार भूत मैंने सुधार किये हैं जिन में बिजली है जिसमें हमारे परिवहन है दूसे छेत्र हैं इनको आगे बढ़ाओंगा और अवस्तापना सुधाओं के विस्तार के माध्यम से रोजगार के नए अवसरों को जो हजार हज के संक्या में होंगे उनको पैदा करने का काम करूंगा और मलीन वस्तियों के लोगों को उनके मकान के अधिकार को देने का काम का देने का जो मैंने कानून मनाया है उसको इंप्लिमेंट करूंगा और पैंतीस हजार लोग जो बिलो स्टेंडर्ड घरों में चूते जोपड़ी आदी आदी में रह रहे हैं, उनको एक अच्छा घर देने के सपने को शाकार करने का काम करूँगा. नोट बंदी और सर्जिकल स्ट्राइक कितना बड़ा इसू रह रह रहा है इचुनाओं में? छोटा जवाब से. बिल्कुल है, जो नोट बंदी है, वो लोगों की आर्थिक बंदी सावित हुई है. लोगों की पेट बंदी सावित हुई है. इसलिए लोग उसके खिलाब कोई बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक थी. नाइटिन सिक्स्टी फाइब में जब इच्छोगिल नहर तक हम पहुंच गे थे, उससे कोई बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक थी. तो जो लोग सर्जिकल स्ट्राइक की बात कर रहे हैं, वो जो है, सेना के गौरब का, सेना के प्राक झासद है. ताकि एक बार अजमा के से देखें, मुझे 30-40 अंदर डेढ़ साल आपदा से जूशता रहा गया, एक साल रानितिक आपदा से जूशता रहा गया, लेकिन फिर भी और सालीर गापदा भी है, गर्दन तूटी है, लेकिन उसके बाब जुद भी मैंने उत्राखिन के जब्लमेंट के मिशन को पीशे नहीं रहने दिया है तो मुझे पांस साल अजमा करके तो देखें चलिए आप बहुत आत्मिस्वास से चुनाओं में जा रहे हैं सर और हमारी भी शुब कामना है आपके साथ है आपने एटीवी को वक्त दिया इसके लिए बहुत धनेवाद है थैंक्यू वेरी मच्च